नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Chandra classes में। दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए घनों के योग वाली ट्रिक, जो आपने थंबनेल में क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। इससे पहले हमने वर्गों के योगफल वाली ट्रिक बनाई थी और उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। वो भी बहुत छोटी ट्रिक है और ये भी काफ़ी छोटी ट्रिक है, आप देखते ही आंसर बता पाओगे। ठीक है दोस्तों, मात्र पाँच सेकंड में आप सॉल्व कर पाओगे, ये मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। अगर नहीं कर पाओ तो चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना सब्सक्राइब करने के बाद। ठीक है तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले केवल इतना कहूँगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, केवल क्वेश्चन की बात करूँगा सीधे सीधे। तो हम क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है, तीन लगातार संख्याओं के घनों का योग, तीन लगातार संख्याओं के घनों का योग चार हज़ार उनसठ है, तो तीनों संख्याओं को बताइए। अब देखिए दोस्तों, अगर हम, हम इसको क्वेश्चन को कैसे करते हैं, जैसे हम बचपन में किया करते थे, कैसे करते थे, जैसे किताबों में किया है वैसे कैसे कि तीन लगातार संख्याओं के घनों का योग। तो तीन लगातार संख्या क्या लेते हैं, एक्स, फिर लेते एक्स प्लस वन, फिर लेते एक्स प्लस का टू, उनके घनों का, उनके क्या दोस्तों घनों का, उनके क्या दोस्तों, मैं थोड़ा केवल समझा रहा हूँ, कराऊंगा नहीं इससे, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। ठीक है, घनों का योग कितना है दोस्तों, चार हज़ार उनसठ। अब देखिए इसको ए प्लस बी का होल क्यूब करके करते काफ़ी टाइम लग जाता, तो काफ़ी टाइम लग जाता है इस प्रकार के क्वेश्चन को ऐसे करने में। मैं आपको केवल ट्रिक बताऊंगा और ट्रिक कैसे होगी वो आप देख लीजिए। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है, केवल जो योग दिया है। देखिए सबसे पहले मैं इसको मिटाई देता हूँ, जब हमको करना ही नहीं तो जरूरत नहीं है, केवल मैंने आपको समझाया था, अगर वैसे करते तो कितना लेंथी हो जाता। ठीक है दोस्तों, आपको देखना है कि तीन लगातार संख्याओं के घनों का योग कितना है, चार हज़ार उनसठ। तो आपको केवल यहाँ लिखना है कितना, चार हज़ार उनसठ। कितना लिखना है दोस्तों, चार हज़ार उनसठ। अब बात कितनी कर रहा है, तीन संख्याओं की, कितनी की, तीन की कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, तीन का दे देंगे इसमें डिवाइड सीधा सीधा। जब हम तीन का डिवाइड देंगे तो तीन का जो डिवाइड है वो कैसे जाएगा दोस्तों, ऐसे जाएगा, तीन एकम तीन, ठीक है, और फिर बचेगा एक, तीन तिया नौ, फिर बचेगा एक, तीन पंजे पंद्रह, फिर तीन तिया नौ, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका तेरह सौ तिरपन। कितना हो जाएगा, तेरह सौ तिरपन। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको चेक करना है कि जो तेरह सौ तिरपन है किस किसी का क्यों है, नहीं है, किसी का क्यों है, नहीं है, लेकिन ये किसी के पास का क्यों है, किसके पास का क्यू है, ग्यारह के पास का, क्योंकि ग्यारह का क्यू कितना होता है, तेरह सौ इकतीस। तो कितने के पास का क्यू है दोस्तों, ग्यारह के पास का क्यू। तो यहाँ कितना लिख लेंगे दोस्तों, ग्यारह। ठीक है दोस्तों, अब ग्यारह से छोटा नंबर क्या होता है, क्योंकि लगातार पूछा है, तो ग्यारह से छोटा नंबर कितना है दोस्तों, दस। ठीक है, ग्यारह से बड़ा नंबर कौन सा है दोस्तों, बारह। तो ये आ गया आपका दोस्तों आंसर। अब देखिए दोस्तों, लगातार तीनों क्रमिक संख्याएं आ गई कि नहीं आ गई, आ गई, दस ग्यारह बारह, दस का क्यूब, ग्यारह का क्यूब, बारह का क्यूब। ठीक है, अब चेक करके देखते हैं, प्रूफ करके कि हमारा आंसर सही था या नहीं। तो देखिए दस का क्यूब कितना होता है, एक हज़ार, ग्यारह का कितना होता है, तेरह सौ इकतीस, और बारह का कितना होता है, सत्रह सौ अट्ठाईस। तो ये हो गया नौ, ये हो गया पाँच, और ये हो गया बारह की दस की जीरो और एक आ गया चार, तो चार हज़ार कितना आ गया दोस्तों? उनसठ। चार हज़ार कितना आ गया दोस्तों? उनसठ। अब ऐसा नहीं है दोस्तों कि तीन का ही हो क्वेश्चन, एक और कराता हूँ चार वाला, इससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं वो वाला क्वेश्चन अब हम, और क्वेश्चन ज़्यादा लेंथी नहीं है, क्वेश्चन बहुत ही छोटा है, आप आसानी से उसको कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, देखते हैं दोस्तों तीन के लिए केवल पास का देखना, चार वाला और देख लेते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, लगातार चार क्रमिक संख्याओं के घनों का योग सात सौ अड़तालीस है। कितना? सात सौ अड़तालीस है। तो संख्याओं को बताइए। जैसे वो क्वेश्चन था ऐसे ये क्वेश्चन है, कुछ अंतर नहीं है, करना भी उसी ट्रिक से है, कोई दूसरा पैटर्न में चेंज करने वाला नहीं हूँ। देखिए चार क्रमिक संख्याओं के वर्गों का योग कितना, घनों का योग कितना है? सात सौ अड़तालीस। संख्या कितनी दोस्तों? चार, तो हम कितना लिखेंगे? चार। जैसे पहले बताया था ऐसे ही अब बता रहा हूं। अब चार से डिवाइड करेंगे तो चार एक चार, कितना बचा? तीन, चार अट्टे बत्तीस। ठीक है दोस्तों, भाई चार एकम चार, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा? चार अट्टे बत्तीस, दो बचा चार सत्ते अट्ठाईस, तो कितना आ गया दोस्तों? एक सौ सतासी। कितना आ गया दोस्तों? एक सौ सतासी। ठीक है, अब एक सौ सतासी तो आ गया। अब एक सौ सतासी भाई कितने का क्यू का होता है? देखिए बारह का क्यू एक सौ चौवालीस, तेरह का क्यू एक सौ उनहत्तर, sorry Q, sorry sorry Q, Q देखना है, ठीक है, मैं भूल गया, स्क्वायर में चला गया। देखिए दोस्तों एक सौ सतासी, एक सौ सतासी अगर हम पाँच का क्यू करते हैं दोस्तों तो कितना आएगा? एक सौ पच्चीस। ठीक है, और छः का क्यू करते हैं तो दोस्तों आएगा दो सौ सोलह। तो पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस, छः का क्यू दो सौ सोलह, तो दोनों के बीच में आ रहा है भाई, दोनों के बीच में आ रहा है, एक का एक तो नहीं है, ठीक है, तो दोनों के बीच में आ रहा है। तीन संख्या होती है तो पास वाले देखते हैं, फिर इतना आता नहीं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये कितने के बीच का है, पाँच का क्यू कितना होता है? एक सौ पच्चीस, उसके बीच है, और छः का क्यू कितना होता है? दो सौ सोलह, उसके बीच है। तो कितने के बीच है भाई? पाँच और छः के बीच। तो पाँच से छोटी क्या होती है दोस्तों? चार, और छः से बड़ी क्या होती है दोस्तों? सात। नहीं आया समझ में, दोबारा रिपीट करते हैं, समझ में क्यों नहीं आएगा। देखिए दोस्तों आपको इसे क्रॉस करना है, क्रॉस करके कितना आ गया दोस्तों? एक सौ सतासी। एक सौ सतासी देखेंगे, पाँच का क्यों होता है एक सौ पच्चीस, दो का दो सौ सोलह है, तो दोनों के बीच में आ रहा है। संख्या कितनी है? चार, ठीक है, तो तीन होती है तो पास में आता है ज़्यादातर, ठीक है। तो पाँच के बीच में आ रहा है, छः के बीच में आ रहा है, पाँच के बीच में आ रहा है, छः के बीच में आ रहा है, तो पाँच से छोटा क्या होता है? चार, और पाँच छः से बड़ा क्या होता है? सात। लगातार है, इनके बीच में कोई संख्या होती नहीं है, तो कितना आ गया? चार पाँच छः सात, ठीक है। अब चेक करके देखते हैं, चार का क्यू चौंसठ, पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस, छः का क्यू दो सौ सोलह, सात का क्यू तीन सौ तैंतालीस, ठीक है दोस्तों। चेक करते हैं, पाँच और चार नौ, ठीक है, नौ नौ अठारह, अठारह की आठ, आंसर लगे एक, ठीक है। ये हो जाएगा आपका दोस्तों, हम्म, यहाँ तक हो गया दस, दस और चार चौदह, और एक आंसर लगी तीन और तीन छः और एक कितना हो जाएगा सात, तो सात सौ कितना आ जाएगा अड़तालीस। इस प्रकार से आप दोस्तों पाँच वाला, छः वाला, सात वाला, आठ वाला नहीं पूछेगा, लेकिन आपसे तीन का चार का पूछता है ज़्यादातर एग्जाम में। तो मैंने एक क्वेश्चन तीन का करा दिया, एक क्वेश्चन चार का करा दिया। इसी के साथ आज की क्लास समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपकी समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।